दोस्तों, जिन्दिगी में आप अलग-अलग प्रस्थितियों में कैसे परताव करते हैं? ये आपके असली चहरे को दिखाता है? कुछ लोग अपने जीवन में मिलने वाले कटू अनुभाओं से सीख लेते हैं और बदलाव लाते हैं, लेकिन वहीं कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, जो गटना की कोई जिम्मेदारी नहीं लेते हैं और अपनी निराशा को कडवाहट में तब्दिल कर लेते हैं. कोई भी समझदार व्यक्ति, जिसे चीजों की जरसी भी जनकारी है, वो बताएगा कि हम गलतियों से ही सीखते हैं और इसकी मदद से ही हम बहतर इंसान बन लेकिन आज हम जिन चार राशियों का चिक्र करने वाले हैं, उनके लिए करपाना बहुत मुश्किल है, वसवक्त आप हैरान नहों जब इस राशी के लोग छोटी सी विजह को लेकर आपके साथ कडवाहट भरा विवहार करने लगे, तो चलिए जानते हैं इन राशियों के पहली राशी है मकर राशी, मकर राशी के लोग इस सुची में सिर्श पर मौझूद हैं, इनके जितना कठोर विवहार शायद ही कोई करता होगा, अब आप समझ सकते हैं कि जब चीजें गलत होने लगती हैं, तो ये कितने जादा चिड़ जाते हैं, यूँ तो मकर राशी क के लोग कई बार निराशावादी, माफी ना देने वाले और नाकरात्मक राशी बन जाते हैं, और जब उन्हें धोका या मन मुताबिक काम नहीं मिलता है, तो ये रोश से भर जाते हैं, आप माफी मांगने का जितना प्रयास कर लें, लेकिन मकर राशी के सामने व्यर्थ ह दूसरी राशी है व्रिशक राशी, व्रिशक राशी के लोग दूसरों के साथ कड़वाहट भरे रिस्ते नहीं रखना चाहते हैं, लेकिन ये इसे अपने प्रशनालिटी का हिस्सा मान कर स्वीकार कर लेते हैं, इस राशी की चुनुनी खासियत होनी के वज़़े से ये प गलती पैदा हो जाती है, तिसरी राशी है कन्या राशी, कन्या राशी के परिश्वानी ये है कि ये सिर्फ दूसरों के लिए ही नहीं, बलकि खुद के लिए भी बहुत उचे स्टेंडर्स रखते हैं, जब चीजें इनकी योजना के नुसार आगे नहीं बढ़ती है, तो ये अपनी भूमीका के साथ दूसरों के रोल का भी मुल्यांकन करने लगते हैं, और जाननी की कोशिच करते हैं कि आखिर गलती कहा हुई, ये सारी चीजें बाहर दरशाते नहीं हैं, लेकिन इनके अंदर ही अंदर कड़वाहट और गुस्से का गुबार भरने लगता है, उस स्थिति में खुद के शामिल होने पर पच्चतावा करने लगते हैं, चौती राशी है सिह राशे, जब आप ये चाहते हैं कि दुनिया आपकी तारिफ करे और हकिकत इससे परे हो, तो दो चीजे संभव है, एक तो ये कि आपको एहसास हो जाए कि आप अपनी इमेज को लेकर गलत सोच रहे थे, और दुसरा की आप दुनिया पर ही उंगली उठाने लगे, आप समझ गया होंगे, किसी ही राशी के लोग कौन सा विकल्प चुनते होंगे, इनके अंदर बहुत ज़्यादा इगो और घमंड भरा होता है, खुद को लेकर इनकी दुनिया ही अलग होती है और इस वज़े से इनके अंदर कडवाहाट और ड्रामा आपको आसानी से मिल जाएगा, तो यह थे दोस्तों, यह राशीया होती हैं बहुत कडवी, शकल पर दिख जाता है गुस्से का गुबार